Jai Hind Dosto, स्वागत है आप सबका Sleepy Classes के यूट्यूब चैनल पे। उम्मीद करता हूं आप बहुत बढ़िया होंगे। तो दोस्तों, नॉर्थ इंडिया में तो सर्दी काफी बढ़ रही है, कोरोना के केसेस भी बढ़ रहे हैं, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि आप और आपके लव्ड वंस, आपकी फैमिलीज, आप सब सेफ हैं, आप सब तंदुरुस्त हैं। तो दोस्तों, आज वापस हम शुरू करेंगे पुराने तरीके से अपना एडिटोरियल डिस्कशन वीडियो के थ्रू। तो दोस्तों, जो हमारे साथ काफी शायद हो सकता है नए दोस्त भी हमारे साथ जुड़े हों, काफी नए सब्सक्राइबर्स हमारे साथ जुड़े हों हमारे चैनल पे, जो इन सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, चाहे वो एडिटोरियल्स की हैं, चाहे वो प्रीमिक्स का हो, चाहे वो बाकी इनिशिएटिव्स हो। <clears throat> तो दोस्तों, एक बात मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर हम एडिटोरियल्स की बात करें, देखिए सारे के सारे एडिटोरियल्स इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। अब हम डेली बेसिस में एडिटोरियल्स डिस्कस कर रहे हैं, तो हमारी कोशिश ये रहेगी कि जो रेलेवेंट एडिटोरियल्स हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपके मेंस के सिलेबस के अकॉर्डिंगली, हम उसको डिस्कस करें। नहीं तो दिन भर में तो 10-15 एडिटोरियल्स आते हैं हिंदू और Indian Express को कंबाइन करके। तो अगर 10-15 एडिटोरियल्स हम पढ़ने लग जाएंगे तो हमारे पास और समय नहीं होगा कि हम बाकी सब्जेक्ट्स पे भी टाइम एम्फेसाइज कर सकें। तो मेरी ये कोशिश रहती कि कैसे हम कम समय में, क्योंकि पहले ये जो इनिशिएटिव था पहले ऑल्टरनेट डेज पे आ रहा था, फिर बीच में जब मेंस आया तो हमने फिर और इस क्लास को कम कर दिया, हफ्ते में 2 दिन लेना शुरू कर दिया। अब क्योंकि हम इसको एवरीडे कर ही रहे हैं, तो हमारी कोशिश है कि 20-25 मिनट में जो रेलेवेंट एडिटोरियल्स हैं वो हम आपके सामने रखें। देखिए, कम पढ़ने में कोई नुकसान नहीं है, लेकिन अगर हम कम चीजें कर रहे हैं लेकिन उसको एफिशिएंटली कर रहे हैं, बार बार अच्छी तरह से रिवाइज कर रहे हैं, तो वो लॉन्ग टर्म बेनिफिट उसका काफी मिलता है। सो, <clears throat> अब अगर एडिटोरियल्स की बात करें तो अगर हम रोज का एक एडिटोरियल भी याद, अगर याद रखने में सक्सेसफुल रह सकते हैं तो साल भर के तो 365 एडिटोरियल्स बन जाते हैं, तो वो ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है। और ये एडिटोरियल्स आप देखेंगे, आपको ये ऑब्जर्व भी करेंगे कि काफी रिपीट भी होते रहते हैं। काफी सारे ऐसे टॉपिक्स हैं, आईआर की बात करें, एनवायरमेंट की बात करें, एग्रीकल्चर की बात करें, बहुत रिपीट भी होते रहते हैं। तो हमको और पॉइंट्स मिलते रहते हैं जो हम अपने और वैल्यू एडिशन कर सकते हैं अपने आंसर्स में। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया जाएगा, जैसे कि आप जानते हैं, तो क्वेश्चन अटेम्प्ट आप कर सकते हैं। क्वेश्चन अटेम्प्ट करके अगर आप चाहें तो उसका कमेंट सेक्शन में आंसर भी कर सकते हैं। ये देखिए, ये आपका इनिशिएटिव है, इसमें कोई इवैल्यूएशन नहीं हो रहा, आ, लेकिन अगर आपको, अगर आप इच्छुक हैं, अगर आप करना चाहते हैं, कमेंट करना चाहते हैं, आंसर लिख, अगर कोई, चलो तीन कोई आज तीन एडिटोरियल्स हैं, ठीक है, तो आज हम तीन एडिटोरियल्स डिस्कस करेंगे, तो तीन में से कोई भी एक क्वेश्चन अगर आपको लगता है कि उसका आप कमेंट सेक्शन में आंसर करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। देखिए, जो आंसर होगा वो ऑलरेडी प्रोवाइडेड होगा एडिटोरियल में, ठीक है। तो अब इससे अच्छा और क्या हो सकता है कि आपको इसी बहाने एक डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस मिल रही है कि जहां पे आप रोज एक क्वेश्चन का एक आंसर लिख सकते हैं एडिटोरियल्स को देख के, ठीक है। तो इससे आप अपनी स्पीड बढ़ा सकते हैं, इससे आपको पॉइंट्स और मिलते रहेंगे, तो जब एग्जाम का टाइम आएगा तो आप क्रिस्पली पॉइंट्स को रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा। सो दोस्तों, बढ़ते हैं हम अपने आज के एडिटोरियल डिस्कशन के टुवर्ड्स। तो तीन रेलेवेंट एडिटोरियल्स रहेंगे दोस्तों आज के हिंदू और Indian Express के फ्रॉम the eighteenth of January. चलिए तो दोस्तों, पहला आर्टिकल, पहला article India's watchwords is not so bright in 2022। This is written by M K Narayanan. तो ये फॉर्मर डायरेक्टर रह चुके हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो के, फॉर्मर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर रह चुके हैं। तो इंटरनेशनल रिलेशंस को लेके, इंटरनल सिक्योरिटी को लेके, एक्सटर्नल सिक्योरिटी को लेके काफी एक्सटेंसिवली लिखते रहते हैं, इनके हिंदूज में आर्टिकल्स आते रहते हैं ऑन एंड ऑफ। तो अब ये क्या कहते हैं, देखिए इन्होंने तो कुछ ज्यादा इंकरेजिंग बात नहीं कही है। अगर हम इंटरनेशनल सिनेरियो की बात करें, जियोपॉलिटिक्स की बात करें, तो इनका ये मानना है जो पिक्चर है आने वाले साल में यानी कि 2022 में इस साल में जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की पिक्चर की बात करें तो ज्यादा अच्छी नहीं है, तो इंडिया भी बहुत एक डिफिकल्ट सिचुएशन में रहेगा, ऐसा इनका मानना है। अब वो क्या होगा कि नहीं होगा वो हम इस आर्टिकल में एनालिसिस करते हैं, और बाकी इंडिया की पोजीशन और सिचुएशन कैसे रहती है आने वाले साल में, अगर हम जियोपॉलिटिकल सिनेरियो की बात करें तो it will be too early to say, but nevertheless ये आर्टिकल को हमने डिस्कस करना है। तो पहली बात ये कहते हैं risks in 2022 can be domestic and geopolitical both. तो अनसर्टेनिटी रहेगी इंटरनेशनल रिलेशंस में, ठीक है। पैरामाउंट इशू जो 2022 में रहेगा वो रहेगा डेमोक्रेसी की बात करें, फ्यूचर ऑफ डेमोक्रेसी की बात करें। देखिए अभी बहुत सिविल अनरेस्ट देखने को मिल रहा है, सूडान की बात करें, बेलारूस की बात करें, कजाकिस्तान की बात करें, इथोपिया की बात करें, अफगानिस्तान की बात करें। अफगानिस्तान में तालिबान पिछले चार महीनों से, जैसे आपको पता है तालिबान की रिजीम वहां पे चल रही है। तो डेमोक्रेसी को लेकर उन्होंने यहां पे चिंता जताई है कि democracy would be under attack in the coming time ahead. China की बात करें, चाइना is a disruptor, तो चाइना की जीडीपी बहुत ज्यादा है, 15.66 ट्रिलियन डॉलर्स है, तो it its net worth today is estimated to be much higher than that of USA. Militarily अगर बात करें तो China is openly challenging US supremacy. Although आज कमेंट आया था जी जिनपिंग का, आज न्यूज़पेपर में कमेंट आया था कि वो कह रहे थे कि जो भी कल uh, जो समिट हुआ था वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का, जो वर्चुअल समिट हुआ था, तो वहां पे जी जिनपिंग कह रहे थे देखो कि देखो हम कोई कोल्ड वॉर के पीछे नहीं लड़ रहे हैं, हमारी कोई कोल्ड वॉर नहीं अमेरिका के साथ, हम तो कोऑपरेशन चाहते हैं, कोरोना का टाइम है, कोविड का टाइम है, तो हम तो देशों की मदद करना चाहते हैं। ये तो जी जिनपिंग कह रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में ग्राउंड रियलिटी में मिलिटरीली अगर बात करें तो चाइना का जो मिलिट्री राइज है that is obviously disturbing USA, और चाइना ओपनली चैलेंज कर रहा है यूएसए की सुप्रीमेसी को, चाहे वो मिलिट्री की बात करें चाहे वो नेवल डोमिनेंस की बात करें। तो अगर हम बात करें वन कंट्री टू सिस्टम्स की, तो हांगकांग की बात करें, ताइवान की बात करें, ये कंफ्लिक्ट भी काफी ज्यादा न्यूज में रहेंगे, ठीक है। तो जैसे कि आप जानते हैं कि one country two system policy 1997 से फॉलो की जा रही थी as far as Hong Kong is concern, ठीक है। सो अब चाइना वांट्स के भी हांगकांग हो या ताइवान हो, वो अपनी ऑटोनॉमी चाइना को सबमिट करें कि इवेंचुअली वो चाइना का ही पार्ट है। So this conflict between China and Taiwan could also become one of the flash points in the coming time, ठीक है। और ऐसा बहुत मुश्किल लगता है कि चाइना जो अपना नेवल बजट है, खास करके इंडो पैसिफिक की बात करें, कि अपना नेवल बजट कुछ कम करेगा। तो ब्लॉक्स बन रहे हैं, चाहे क्वाड है चाहे ऑकस है, to contain the rise of China, but China is not really bothered by all these blocks, right. तो चाइना को जितना मर्जी कंटेन करने की कोशिश करो, चाइना जो है वो अपनी नेवल डोमिनेंस, मिलिट्री डोमिनेंस ज्यादा दिखाएगा आने वाले टाइम में। रशिया और यूक्रेन की कंफ्लिक्ट की बात करें, अब ये 2014 से कंफ्लिक्ट चल रहा है जब से रशिया ने क्रीमिया को अनेक्स किया है। तो प्रॉब्लम कहां पे आती है, रशिया ये नहीं चाहता कि यूक्रेन जो है वो नेटो का हिस्सा बने, ठीक है। So in the last three decades, खास करके after the disintegration of USSR, NATO की कोशिश रही है, तो नेटो ने <clears throat> जो अपना ईस्टर्न फ्रंटियर है उसको और एक्सपैंड करने की कोशिश करी कि कैसे यूक्रेन को भी नेटो के फोल्ड में लेके आया जा सके। और यूक्रेन जैसे कि आप जानते हैं वो फॉर्मर सोवियत कॉलोनी थी, formerly that was a part of the Soviet Union. अब व्लादिमीर पुतिन बहुत डिटर्मिन्ड है कि भाई आप लेके दिखाओ, ये जो यूक्रेन है ये तो लास्ट फ्रंटियर रहेगा। फॉर्मर जो देखिए अब रशिया का जो स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस की बात करें तो ये रशिया के पेरिफेरी में आ जाता है, सेंट्रल एशियन कंट्रीज की बात करें, ईस्टर्न यूरोप की बात करें, तो व्लादिमीर पुतिन तो नहीं चाहेंगे कि यूक्रेन उनके होते हुए कि यूक्रेन नेटो का एक डायरेक्ट मेंबर बन जाए, ठीक है। तो चाहे उसके लिए मिलिट्री फोर्स यूज करनी पड़े तो Vladimir Putin is prepared for that. इसको लेके भी अभी टॉक्स चल रही हैं between Vladimir Putin and Joe Biden. तो यूक्रेन को लेके जो इंस्टेबिलिटी चल रही है, so Vladimir Putin he will, उनको कोई परवाह नहीं है, वो वहां पे अपने ट्रूप्स उन्होंने डिप्लॉय किए हुए हैं, तो उनको he is not intimidated by the presence of NATO और any other country over there, right. उसके बाद अगर हम बात करें अनरेस्ट इन सेंट्रल एशिया, तो अगर आप देख रहे हैं जैसे कजाकिस्तान में सिचुएशन अनफोल्ड हो रही है, उसके बाद आप ये भी देख रहे हैं कि अफगानिस्तान में जब से तालिबान आया है उसका जो रेपरकशन है वो सेंट्रल एशिया में भी है, साउथ एशिया में भी है, तो इसको लेके भी यहाँ पे चिंता प्रकट करी गई है, ठीक है। अब रिटर्न ऑफ तालिबान की बात करें, so as you know since August 2021 Taliban is there in Afghanistan. तो सिविल लिबर्टीज की बात करें, राइट्स ऑफ वुमेन की बात करें, इसके ऊपर क्वेश्चन उठाया जा रहा है कि तालिबान कितना इंश्योर कर पाएंगे कि सिविल लिबर्टीज वहां पे मेंटेन हो सके, डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक टेनेट्स वहां पे मेंटेन हो सके, रिलीजियस फ्रीडम वहां पे मेंटेन हो सके, इस सबको लेके यहाँ पे चिंता जताई गई है, ठीक है। सो, uh, उसके बाद अगर हम बात करें डेवलपमेंट्स इन अफगानिस्तान है fuelled the ambitions of quite a few anti state militant groups across the region, ठीक है। तो पाकिस्तान की आदत है कहना कि गुड तालिबान बैड तालिबान, तो उनके हिसाब से जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान है that is bad Taliban for Pakistan because so this group in TTP is now aiming against the state of Pakistan. तो इस तरह के जो और टेरर प्रॉक्सी ग्रुप्स हैं, चाहे वो प्रो पाकिस्तान हो, चाहे वो एंटी पाकिस्तान हो, चाहे वो एंटी इंडिया हो, चाहे वो प्रो इंडिया हो, बट वो टेरर ग्रुप्स हैं। तो तालिबान के आने के बाद इन टेरर ग्रुप्स को भी बहुत हिम्मत मिल गई है, ठीक है। So that is a cause of concern again, not only for South Asia but also for Central Asia. उसके बाद एक इंटरेस्टिंग बात यहाँ पे आई है कि अगर हम इंडोनेशिया की बात करें, in the recent time there has been a resurgence of radical Islamic activities which is taking place in Indonesia. तो यहाँ का जो रेडिकल इस्लामिस्ट ग्रुप है उसका नाम है जेमा इस्लामिया, ठीक है। Now that has reportedly become very active in Indonesia. Border issues में चाइना की बात करें तो ऐसा एम के नारायणन कह रहे हैं कि ऐसा मुश्किल लगता है कि आने वाले इस साल में कि जो स्टैंड ऑफ है बिटवीन इंडिया एंड चाइना, अगर हम एलएसी की बात करें जो पिछले दो साल से ऑलरेडी चल रहा है, तो ऐसा मुश्किल लगता है कि इस साल इसका कुछ इशू रिजॉल्व हो पाएगा। ऑलरेडी 14 राउंड ऑफ नेगोशिएशंस हो चुके हैं between the corps commander of India and China, कुछ ज्यादा कंक्रीट सोल्यूशन सामने नहीं आया। अब इंडिया क्योंकि क्वाड का भी हिस्सा है तो साइकोलॉजिकली चाइना इस बात से काफी कंसर्न भी है, डिस्टर्ब भी है। ऑल्दो चाइना कहने को कहता है कि भी मुझे फर्क नहीं पड़ता, आप चाहे क्वाड बनाइए, चाहे रेसिप्रोकल एक्सेस एग्रीमेंट बनाइए, चाहे ऑकस बनाइए, बट uh, ऐसा ऑब्वियसली इस बात का कंसर्न है कि क्वाड में इंडिया के आने के बाद हो सकता है कि चाइना जो अपने एक्टिविटीज हैं एलएसी में वो और ज्यादा इंक्रीज कर दे, ठीक है। तो 2022 में it is very unlikely to see any kind of reduction in the tensions across Ladakh और अरुणाचल प्रदेश। तो इंडिया को अपना मिलिट्री पोस्चर स्ट्रेंथन करना पड़ेगा, अपनी मिलिट्री पावर को और स्ट्रेंथन करना पड़ेगा ताकि वो चाइना को भी डेटर कर सके, ताकि चाइना भी इंडिया को हल्के में ना ले। और साथ के साथ जो इंडिया का नेबरहुड है, हम बांग्लादेश की बात करें, श्रीलंका की बात करें, मालदीव्स की बात करें, नेपाल की बात करें, इन इन नेबर्स को भी इंडिया को दिखाना पड़ेगा दैट देखो हम में भी जिगरा है, हम में भी हिम्मत है कि हम चाइना के अगेंस्ट स्टैंड ले सकते हैं, we can stand against the rise of China.
और उसी तरह से इंडिया को अपना जो नेवल डोमिनेंस है वो भी दिखाना पड़ेगा इंडियन ओशन रीजन में। बहुत सारी जो आइलैंड कंट्रीज है, मैं बार बार कहता रहता हूं, they look up to India as a net security provider. America की बात करें तो America also look forwards to India as the pivot to the Indo Pacific region. तो इंडिया को अपनी एंगेजमेंट इंडो पैसिफिक रीजन में भी, खास करके उसकी नेवी को इस रीजन में और अपनी पावर बढ़ानी पड़ेगी। Diplomatic challenges for India. <clears throat> Now, India may find itself vulnerable in dealing with turmoils happening across Central Asia and West Asia. Central Asia में अब आप जानते हैं कि सेंट्रल एशियन आउटरीच हमने पिछले दो महीनों में काफी दिखाई है, चाहे वो रीजनल सिक्योरिटी डायलॉग था, चाहे वो फॉरेन मिनिस्टर्स का फोरम था जो India Central Asia third summit हुआ था दिसंबर में। अब हमको ये भी पता है कि सेंट्रल एशियन कंट्रीज को ऑन बोर्ड रखना बहुत जरूरी है ताकि हम अपनी डिप्लोमेटिक प्रेजेंस अफगानिस्तान में और बढ़ा सकें। अब वो रशिया के बिना तो पॉसिबल नहीं है, because ये जो सारा एरिया है Central Asia, this is Russian sphere of influence. अब यहां पे अब हमारी ट्रेडिशनल फ्रेंडशिप तो रशिया के साथ रही है, उसी उसी तरीके से हम अपनी एंगेजमेंट सेंट्रल एशिया के साथ और बढ़ा सकते हैं, लेकिन अब ऑब्वियसली हमारी अमेरिका के साथ भी फ्रेंडशिप बहुत बढ़ रही है, तो ये बहुत पेचीदा मामला बन जाता है कि एक तरफ हम अमेरिका के भी क्लोज आ रहे हैं, दूसरी तरफ हम रशिया को भी अपनी जो हमारी ट्रेडिशनल फ्रेंडशिप है उसको डिस्टर्ब नहीं करना चाहते हैं। सो this, ये बैलेंसिंग कितना इंडिया कर पाएगा ये देखने वाली बात होगी। I mean there is a limit to the kind of balancing act which India can perform. So अब ये बहुत चैलेंज रहेगा इंडिया की फॉरेन पॉलिसी के लिए to demonstrate more flexibility to manage the contradictions that exist. तो ये कॉन्ट्रडिक्शन सिर्फ अगर हम बात करें सेंट्रल एशिया में या रशिया और अमेरिका के बीच में एग्जिस्ट नहीं करती है, ये वेस्ट एशिया में भी एग्जिस्ट करती है। देखिए अभी बात की गई थी मिडिल ईस्टर्न क्वाड की, ठीक है, जिसमें इंडिया, यूएई, इसराइल और अमेरिका का जो चार नेशन का जो ब्लॉक बनाने जो बनाने की बात करी गई थी मिडिल ईस्टर्न क्वाड की। तो मिडिल ईस्टर्न क्वाड में जैसे कि आप जानते हैं कि ट्रेडिशनली ईरान जो है वो भी इंडिया का बहुत अच्छा फ्रेंड रहा है, हम अपनी बहुत सारी ऑयल एनर्जी नीड्स के लिए ईरान पे डिपेंडेंट रहते हैं, तो हम ईरान को भी नहीं अपसेट करना चाहते हैं। एट द सेम टाइम हम मिडिल ईस्टर्न क्वाड में इसराइल के साथ, यूएई के साथ अपनी अगर नजदीकियां बढ़ाते हैं तो ट्रेडिशनली तो Iran has never been a very good friend और सपोर्टर ऑफ इसराइल और यूएई, ठीक है। सो अब यहां पे भी एक पेचीदा मामला सामने आता है। So there is a limit to the kind of balancing act that India can perform. तो इंडिया को अपने फ्रेंड्स, जितने भी उनके फ्रेंड्स हैं, चाहे ईरान की बात करें, इसराइल की बात करें, अमेरिका की बात करें, रशिया की बात करें, तो इन सब के साथ बैलेंसिंग एक्ट बनाना बहुत बहुत एक मुश्किल टास्क होगा, ऐसा एम के नारायणन कह रहे हैं इस आने वाले साल में। तो क्वेश्चन क्या बनता है इस एडिटोरियल में से? Discuss the legacies carried forward to 2022 in international politics. What are the potential opportunities and challenges for Indian foreign policy? तो ये क्वेश्चन बनता है, इसको इस, इस आर्टिकल को पढ़ के, एडिटोरियल को पढ़ के आप इस क्वेश्चन को इजीली आंसर कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले एडिटोरियल के टुवर्ड्स। ये भी इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड है, written by the great C Raja Mohan, Indian Express में आया है, द चॉइस बिफोर पाकिस्तान। अब यहां पे क्या बात कर रहे हैं, तो जैसे कि आप जानते हैं अभी हाल ही में पाकिस्तान ने एक डॉक्यूमेंट रिलीज किया है जिसमें उन्होंने अपनी नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी की बात करी है। चलो पाकिस्तान कर सकता है, उसकी अपनी ऑटोनॉमी है, जो मर्जी पॉलिसी वो बनाना चाहे। देखिए इंटरेस्टिंग बात यह है और थोड़ी फनी भी लगेगी बात ये सुनने में कि पाकिस्तान ये कह रहा है <clears throat> कि हम इंडिया के साथ अपने रिलेशन अच्छे रखना चाहते हैं, कि हम ये चाहते हैं कि आने वाले 100 सालों में हमारी कोई इंडिया के साथ लड़ाई ना हो। अब देखिए इस तरह का एक, इतना परिवर्तन होना, इतना ये प्यार मोहब्बत इंडिया के लिए आना एकदम से कैसे आ गया? देखिए आप ये बात तो जानते हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस की अगर हम बात करें, अगर इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की बात करें तो कोई भी परमानेंट मित्र नहीं होते, कोई भी परमानेंट दुश्मन नहीं होते हैं। परमानेंट क्या होता है और चेंजिंग क्या होता है? आपका नेशनल इंटरेस्ट, ठीक है। तो national interest keeps on evolving. तो यहां पे सी राजा मोहन कह रहे हैं कि what is the only constant in international politics, change is the only constant. Now let's see कि ऐसा क्या जरूरत आई, ऐसी क्या नौबत आई कि पाकिस्तान को ऐसी नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी बनानी पड़ी और इंडिया के टुवर्ड्स वो एक चेंज लेके आया। अब जो एनएसपी है वो ये कहता है कि भाई we really want to ensure कि इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी हो पाकिस्तान में, इकोनॉमिक ग्रोथ हो, और NSP document national security policy of Pakistan ये भी कहते हैं कि कैसे हम अपनी फॉरेन पॉलिसीज को भी रिवाइटलाइज कर सकते हैं। लेकिन जो क्रिटिक्स हैं within the Pakistan society, the critics of the national security Pakistan, वो ये कह रहे हैं कि भाई कैसे करोगे, कोई रास्ता तो दिखाओ, क्या रोड मैप है, आपने इतनी बड़ी बड़ी बातें वहां पे लिख दी नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी में। Now for India it is very important कि हम बहुत ही फाइन अटेंशन पे करें to this to this internal politics और the internal dynamism dynamism which is happening in Pakistan, because Pakistan में स्टेबिलिटी रहे, पाकिस्तान प्रॉस्परस रहे, ये हमारे लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट के लिए है। हम चाहेंगे हम चाहेंगे कि पाकिस्तान स्टेबिलिटी रहे, पाकिस्तान में वायलेंस कम हो, ठीक है, पाकिस्तान में डेमोक्रेटिक वैल्यूज अपहोल्ड हो, we would want that. Problem जो पाकिस्तान आज फेस कर रहा है, कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स इंडिया फेस कर रहा था आज से 30 साल पहले जब यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हुआ। तो अब समझते हैं इस बात को भी, इंडिया की जर्नी कैसे रही पोस्ट 1991। तो ट्रेडिशनली तो आप जानते हैं कि हम since the time of independence हमारी जो इकोनॉमिक पॉलिसीज हैं, हमारा जो ट्रेडिशनल रिलेशनशिप है, that had been more inclined towards the USSR. Although हम नेहरू जी नॉन अलाइन्ड मूवमेंट की भी बात करते थे, लेकिन हमारी जो इंक्लिनेशन थी that was most toward USSR. अब यूएसएसआर तो डिसइंटीग्रेट हो गया 1991 के बाद। अब उसके बाद इंडिया को यह रियलाइज हुआ कि भाई इतने सालों से हमने अपनी जो रिलेशन हैं, ठीक है, यूएस हो, यूरोप हो, चाइना हो, जापान हो, डिप्लोमेटिक प्रेजेंस थी इंडिया के इनके साथ, लेकिन इतने अच्छे रिश्ते भी नहीं थे इन सब देशों के साथ, ठीक है। पाकिस्तान उस टाइम पे क्या कर रहा था? पाकिस्तान उस टाइम पे प्रॉक्सी वॉर्स रन कर रहा था। तो चाहे वो कश्मीर का इंसर्जेंस की बात करें, चाहे वो टेररिज्म इन पंजाब की बात करें, तो Pakistan was using its proxy wars, the proxy terror groups targeting Kashmir and Punjab. Now there was pressure on India, खास करके इंडिया ने जब पोखरान 2 किया 1998 में, जब अटल बिहारी वाजपेयी प्राइम मिनिस्टर थे, लेकिन 90s का दौर पॉलिटिकली भी बहुत अनस्टेबल था, कोलिशन गवर्नमेंट्स थी, ठीक है। तो आज की तरह जैसे एक स्टेबल गवर्नमेंट है जब एक बहुत अच्छी मेजोरिटी के साथ, तो वैसा कुछ नहीं था 90s में, ठीक है। तो Atal Bihari Vajpayee even went ahead with the Pokhran 2, ठीक है। अब ऑब्वियसली अगर पाकिस्तान अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम प्रोलिफरेट कर रहा है, हम एक न्यूक्लियर नेबरहुड में रहते तो हमारी अपनी ऑटोनॉमी है, हम क्यों ना न्यूक्लियर टेस्ट करें। तो अटल बिहारी वाजपेयी ने वो किया, लेकिन उससे इंडिया को प्रेशर भी बहुत फेस करना पड़ा फ्रॉम द वेस्टर्न ब्लॉक, ठीक है। Now also 90s में एक और इंटरेस्टिंग बात क्या हुई थी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। 1991 में ये स्ट्रक्चरल इकोनॉमिक रिफॉर्म्स भी आए थे। पर विद इन अ डेकेड, यानी कि जब हम 2000 2001 की बात करते हैं, India was hailed as an emerging power. और आज के टाइम पे बहुत गर्व होता है कहने के लिए कि India has become the third largest economy in the world.
तो इंडिया का यह सफर रहा है पिछले 30 सालों में। और जैसे कि आप जानते हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह की जब सरकार थी तो Delhi had also cut a deal with USA to become a part of the global nuclear order, जो civil nuclear agreement deal sign की गई थी, जो 1 2 3 एग्रीमेंट रैटिफाई किया गया था, तब उस टाइम पे जॉर्ज बुश यूएस के प्रेसिडेंट थे। तो ये भी बहुत ऐतिहासिक बात थी क्योंकि 1998 में तो हमको न्यूक्लियर बॉयकॉट भी मिल रहा था कि हमको कंट्रीज बॉयकॉट करने को तैयार थी, सैंक्शंस लगाने को तैयार थी, बिकॉज हमने पोखरान 2 कंडक्ट किया था। अब emerging economies in South Asia की बात करें तो इंडिया के अलावा क्या सिर्फ इंडिया इकलौती कंट्री थी जिसने अपने आप को ट्रांसफॉर्म किया? नहीं, बांग्लादेश भी है। तो इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ बांग्लादेश की बात करें हैज बीन वेरी इंप्रेसिव। आज 2021 चलो खत्म हो गया, लेकिन 2000 अभी चलो 2022 शुरू है, तो एज ऑफ 2021 अगर पाकिस्तान की इकोनॉमी की बात करें तो पाकिस्तान की इकोनॉमी की जीडीपी कितनी है? 280 बिलियन। लुक एट बांग्लादेश, बांग्लादेश की GDP is at 350 billion, very impressive. और इंडिया की जीडीपी की बात करें तो हमारी जीडीपी इज 3.1 ट्रिलियन। तो पाकिस्तान का जो रास्ता था क्लियरली जो 90s में पाकिस्तान ने जो रास्ता चूज किया वाज वेरी डिफरेंट, ठीक है। अब पाकिस्तान को इस बात की बहुत खुशी थी कि हमने सोवियत्स को भगा दिया अफगानिस्तान से, हमने तालिबान को वहां पे रिस्टोर कर दिया, तालिबान को वहां पे बिठा दिया, अमेरिका के साथ बहुत अच्छी फ्रेंडशिप कर ली। तो पाकिस्तान थोड़ा एरोगेंट हो गया और पाकिस्तान ने फिर अपने प्रॉक्सी टेरर ग्रुप्स भी टारगेट करने शुरू कर दिए अगेंस्ट इंडिया, चाहे वो कश्मीर में हो चाहे वो पंजाब में हो, ठीक है। तो Uh, having helped the Americans to oust the Soviets from Afghanistan by placing Pakistan, ये पाक, ये पाकिस्तान ने 90s में किया और साइमल्टेनियसली पाकिस्तान ने स्पॉन्सर करे terror groups to infiltrate uh, as far as destabilizing in Kashmir is concerned. Now what has changed for Pakistan now? अब पाकिस्तान, इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो बाइडन को प्रेसिडेंट बने को सवा साल हो चुका है, तो नवंबर 2020 से आज तक जो बाइडन ने एक सिंगल फोन कॉल नहीं किया होगा इमरान खान को, ठीक है। तो अब इस बात से पाकिस्तान बहुत अपसेट है। उसके बाद अब चाइना और यूएसए के cold war, so called cold war या झगड़े के बीच में, तो चाइना के तो प्रेसिडेंट कह रहे हैं कि जी हम कोई कोल्ड वॉर में नहीं अमेरिका के साथ, हम तो कोऑपरेशन चाहते हैं, बट चलो जी जिनपिंग तो बहुत सारी बातें कहते रहते हैं। Now this conflict between China and USA has put Pakistan in a very uncomfortable position strategically. क्यों? क्योंकि पाकिस्तान बहुत अच्छा दोस्त है चाइना का। पाकिस्तान की तो दोस्ती जो चाइना से, वो तो कहते हैं ना कि डीपर देन दी ओशंस और हायर देन द माउंटेन्स वाली बात है। तो अब इसके चलते अब यूएसए क्यों फिर पाकिस्तान के साथ ज्यादा स्ट्रेटेजिकली लाई करेगा जब उसको पता है कि पाकिस्तान आज चाइना का खास, चाइना के ज्यादा क्लोज है, ठीक है। <clears throat> उसके बाद बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि जो गल्फ मोनार्कीज की बात करें, सऊदी की बात करें, कतर की बात करें, पाकिस्तान के जो रिश्ते हैं गल्फ मोनार्कीज के साथ भी वो आज के टाइम पे इतने अच्छे नहीं हैं। हम इंटरेस्टिंगली ये बात देखने को मिल रही है कि जो गल्फ मोनार्कीज हैं ये कंट्रीज इंडिया को प्रायोरिटी आज ज्यादा दे रही हैं ओवर पाकिस्तान, ठीक है। और उसके बाद ये सो कॉल्ड जो डेफिनेशन है गुड टेररिज्म बैड टेररिज्म, यानी कि गुड तालिबान या बैड तालिबान, तो अब ये जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं खास करके तहरीक तालिबान पाकिस्तान की बात करें तो अब अब तालिबान के आने के बाद अफगानिस्तान में, अफगान तालिबान जिसको हम कहते हैं, उसके आने के बाद जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान है ना, that is turning against the state of Pakistan, ठीक है। नाउ पाकिस्तान का ये जो बहुत ज्यादा जश्न मनाने वाली बात थी कि देखो हमने तालिबान को अफगानिस्तान में रिस्टोर करा दिया, अब obviously that has disturbed this equation with America, ठीक है। तो इसी के कारण अमेरिका आज के टाइम पे पाकिस्तान से थोड़ा ज्यादा दूर जा रहा है, बिकॉज तालिबान का अफगानिस्तान में आने का बहुत बड़ा हाथ पाकिस्तान का भी रहा है।
तो कंक्लूजन क्या निकलता है ना, अब Taliban is very clear to to कि भाई ये बात सबको पता लगे that look we are not a passive proxy in the hands of Pakistan. <clears throat> Now New Delhi does not care to use force in case of provocation from Pakistan. अब आज के टाइम पे दिल्ली ये कह रहा है कि भाई आज के टाइम पे हम डरेंगे नहीं, पहले हम बहुत ज़्यादा डिफेंसिव थे कि अगर कोई ऐसा अटैक होता था तो हम सिर्फ ये कहते थे कि इस अटैक की कड़ी से कड़ी निंदा करनी चाहिए, लेकिन आज हम उनके घर में घुस के उनको मार रहे हैं, सर्जिकल स्ट्राइक्स कर रहे हैं। तो आज अगर कोई प्रोवोकेशन पाकिस्तान करेगा, चाहे उनकी आर्मी करे, चाहे वहां से कोई स्पॉन्सर टेरर ग्रुप करे, तो we will <clears throat> not think twice to use force against Pakistan. ठीक है, USA looks up to India to आज के टाइम पे America is looking up to India as its pivot to the Indo Pacific region के कैसे अमेरिका इंडिया के साथ कंबाइन करके चाइना के राइज को कंटेन कर सके। ये सब होने के बाद ऐसा लगता है <clears throat> एंड में ये कंक्लूड कर सकते हैं कि पाकिस्तान का जो ओरिएंटेशन है, पाकिस्तान को दिख रहा है कि भाई अमेरिका मेरे साथ नहीं है, गल्फ मोनार्कीज मेरे साथ नहीं है, ठीक है, एक चाइना को छोड़ के पाकिस्तान का दोस्त आज के टाइम पे कौन है? कोई भी नहीं है। तो पाकिस्तान शायद इस करके अपनी जो पॉलिसीज हैं थोड़ी फ्रेंडली ओरिएंट करना चाहता है टुवर्ड्स इंडिया, जिसके चलते नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी में पाकिस्तान ने यह बात बोली कि हम आने वाले सौ साल में इंश्योर करना चाहते हैं कि इंडिया के साथ हमारी कोई लड़ाई ना हो। तो this is very funny and very interesting also at the same time. तो लेट्स सी कि आने वाले टाइम में कि पाकिस्तान कितना इस बात को स्टिक करता है। तो क्वेश्चन क्या बनता है? There seems to be newfound love towards India in its recently released national security policy. What, according to you, seems to be the reasons for this change? तो अगर आप चाहते हैं आप इसको कमेंट सेक्शन में भी कमेंट कर सकते हैं ब्रीफली तीन चार पॉइंट्स में, रीडिंग फ्रॉम द एडिटोरियल, या अगर आपके खुद के भी कोई पॉइंट्स हैं उसको भी आप जरूर ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों लास्ट एडिटोरियल आज का, <clears throat> just what the doctor ordered for the livestock farmer. Now अब इस आर्टिकल में क्या बात करेगी, ये हिंदू में आया आज, इसमें फोकस ऑन the livestock की बात करेगी। तो अभी रिसेंटली जो ट्वेंटियथ लाइवस्टॉक सेंसस हुआ था उससे ये पता लगा कि जो लाइवस्टॉक पॉपुलेशन है इंडिया में that is approximately around 537 million और 96% of the livestock population is in the rural areas. Now अब क्योंकि इतनी सारी पॉपुलेशन लाइवस्टॉक पॉपुलेशन की बात करें रूरल एरियाज में है, तो एक्सेस वेटनरी सर्विसेज को मिलना for the farmers, for the owners of the livestock वो बहुत मुश्किल है, ठीक है। तो यहां पे एक नई बात करी गई है। Now there has been a change by the government. Now there is a major focus has been on the establishment and strengthening of the veterinary services. तो यहां पे बात करी गई मोबाइल वेटनरी यूनिट्स की, एमवीयू की बात करी गई है। तो ये जो एमवीयूज हैं <clears throat> ये गाड़ियां हैं, लाइक मोबाइल वैन्स हैं जो कि door to door door to door delivery model follow करते हैं, यानी कि ये मूविंग uh, हॉस्पिटल्स हैं, ठीक है। तो ये वैन्स हैं जो कि इजीली फार्मर्स के पास जाएंगे, उनके घर तक जाएंगे, उनके कैटल को, उनके लाइव स्टॉक को कोई भी बीमारी है, कोई भी उनको प्रॉब्लम है, उनको ट्रीट करेंगे और इससे राहत मिलेगी फार्मर्स को कि उनको इतनी दूर किसी वेटनरी हॉस्पिटल में नहीं जाना पड़ेगा क्योंकि इतनी अच्छी वेटनरी सर्विसेज नहीं होती रूरल एरियाज में, ठीक है। So MVUs can play a major role as far as plugging the gap in this regard is concerned. Now antibiotic resistance की बात करें, देखिए अब हमारे देश में खास करके रूरल इंडिया की बात करें तो बहुत सारे क्वैक्स हैं, यानी कि अनट्रेन्ड डॉक्टर जिसको कहते हैं, ठीक है।
तो doctors, untrained doctors animal health care में भी काफी अनट्रेन्ड डॉक्टर, डॉक्टर्स हैं now, and they are very popular and large in number in the rural areas, ठीक है। अब इसके चलते this has led to inappropriate, क्योंकि अब वो इतने क्वालिफाइड नहीं है, इतने क्वालिफाइड वेटरनरी डॉक्टर नहीं है, तो ऑब्वियसली वो दवाइयां भी गलत सजेस्ट करेंगे। <clears throat> हो सकता है कि वो दवाई की जो मात्रा है जो देनी है जानवर को <clears throat> वो ज्यादा मात्रा में सजेस्ट करें या कम मात्रा में सजेस्ट करें, ठीक है। तो अब इसके चलते <clears throat> जानवरों की जो बीमारी है वो ठीक तो नहीं होने वाली है, बल्कि उनको दवाइयां देते भी रहेंगे लेकिन तभी भी उनके अंदर एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस बढ़ती रहेगी। तो अब यहां पे एक बात एक और बीमारी की करी गई है by the name of mastitis, ठीक है। तो मैस्टाइटिस जो होता है that is inflammation of the mammary glands of the cattle animals, ठीक है। तो अब ये बीमारी की बात करी गई है, तो अब <clears throat> इस बीमारी से कैसे लड़ना है, इस बीमारी से कैसे डील करना है। अब इस बात का अगर जो अब एक अनट्रेन्ड डॉक्टर जो होगा, एक क्वैक होगा, वो तो नहीं सही तरीका बता पाएगा, ठीक है। अगर प्रिस्क्रिप्शन है वो गलत प्रिस्क्रिप्शन दे देंगे, तो अब उसके चलते ये जो प्रॉब्लम्स हैं जो कैटल में वो एग्रीवेट करेंगे। Now problems pertaining to the anti antimicrobial resistance AMR, ये this occurs when the animal no longer responds to a drug जिसको वो पहले एफिशिएंटली रिस्पॉन्ड करता था। तो इसका कारण क्या हो सकता है कि भाई आपको जो प्रिस्क्रिप्शन दी गई है, जो डोजेज दी गई है जानवर को मेडिसिन की, वो, वो या तो बहुत ज्यादा मात्रा में है दैन रिक्वायर्ड या बहुत कम मात्रा में है दैन रिक्वायर्ड, ठीक है। तो कंक्लूजन क्या निकलता है? अब यहां पे एक एम के जैन कमेटी रिपोर्ट थी ना, that had highlighted in the past that livestock farmers जो हैं वो बहुत ग्रेव चैलेंजेस फेस करते हैं as compare to the traditional agriculture farmers. तो enhancing the longevity and the productivity of the livestock will go a long way towards alleviating rural poverty. So अब बहुत सारे फार्मर्स के लिए जिनके पास दो या चार कैटल एनिमल्स होते हैं, उनके लिए बहुत बड़ी बात है कि भाई अगर उनके कैटल की डेथ हो जाए या कोई डिजीज हो उनके जानवर को, that that can mean difference between sustenance and starvation, life and death की बात बन जाती है उनके लिए, ठीक है। तो एमवीयूज जो है, सो uh, जो मोबाइल वेटरनरी यूनिट्स हैं ना, they have been successfully running in states like Andhra Pradesh, Gujarat, Telangana etcetera, और काफ़ी अच्छा रिजल्ट्स इस तरीके से पाया गया है, काफ़ी अच्छा जो एक्सेस है फार्मर्स को इनकी सर्विसेज का मिल रहा है। तो जो टिपिकल <clears throat> एमवीयू है, मोबाइल वेटनरी यूनिट जो है, that is a four wheeler van with a working space for one veterinarian और and one para and one para veterinarian and a driver cum attendant, ठीक है। तो जो सर्विसेज हैं वो प्रॉपर्ली इसमें प्रोवाइड करी गई हैं। तो क्वेश्चन इस एडिटोरियल में से क्या बनता है? Discuss the significance of MVU for livestock, how can MVU harness the potential of livestock farming. तो ये क्वेश्चन इस एडिटोरियल में से बनता है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, यही हमारे तीन एडिटोरियल्स थे। तो जाने से पहले मैं बार बार कहता रहता हूं कि अगर आप चाहते हैं अपनी Prelims की तैयारी को थोड़ा पॉलिश करना, अगर आपको लगता है कि मेरे current affairs या मेरा जो जीएस का कोर्स है वो थोड़ा ज़्यादा पॉलिश नहीं है, उसमें रिविजन चाहिए, तो हम कॉम्प्रिहेंसिव कोर्सेज लेके आए हैं अलॉन्ग विद टेस्ट सीरीज। तो current affairs plus test series का कोर्स रहेगा।
इसमें 28 मॉक टेस्ट रहेंगे, हाफ लेंथ भी रहेंगे, फुल लेंथ भी रहेंगे। इसमें स्टैटिक और current affairs दोनों के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जो current affairs की यहाँ पे कवरेज होगी इस क्रैश कोर्स में वो 16 मंथ्स की रहेगी, फ्रॉम जनवरी 2021 टू अप्रैल ऑफ 2022। और उसी तरह से कॉम्प्रिहेंसिव क्रैश कोर्स है जिसमें जीएस का सिलेबस भी इंक्लूडेड रहेगा, तो history, economics, polity, science and technology, ये सब जो टॉपिक्स आपके ज्योग्राफी की बात करें, ये सब टॉपिक्स इसमें भी रहेंगे along with current affairs and test series. तो ये 15,000 का रहेगा। इसके बारे और डिटेल जानने के लिए आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं या हमारी वेबसाइट पर विजिट करके इसके बारे और इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलेंगे कल और Editorials के साथ। तो आप अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you so much, Jai Hind.